अगला क्वेश्चन इसी तरह का फिर क्वेश्चन मैं दे रहा हूं। एक बार फिर कुछ वैसा ही है, ई वोल्ट का battery है, सारे के सारे कैसे हैं, आर ओम के रेसिस्टेंस हैं, ठीक है। अब मैं क्या करता हूं, यहां भी कुछ ऐड कर देता हूं, कुछ भी मान लें, इसे फोर आर ओम मान लें, इसे सिक्स आर ओम मान लें और इसे एट आर ओम मान लें, ठीक है। तो अपने को बताना है आई का value. Find in the figure shown, क्या फाइंड करना है, current flowing through battery. Battery के थ्रू कितना करंट फ्लो कर रहा है, जल्दी बतावें। आ रहा है समझ में? नहीं आ रहा है कमेंट करें, मैं रिपीट करूंगा, घबराना नहीं है, वन बाय वन होता रहेगा। क्या मन लगता है पढ़ने में? मन तो हमेशा नीचे ही जाता है, ऊपर थोड़े ना जाता है। ऊपर ले जाना पड़ता है, पानी को ऊपर ले जाना पड़ता है, नीचे खुद ब खुद आता है। तो मन को भी हाई रखने के लिए बल प्रयोग करना पड़ेगा, यानी कि खुद ब खुद सेल्फ मोटिवेशन में रहना पड़ेगा, यानी कि सेल्फ मोटिवेटेड होना पड़ेगा, तभी क्या होगा, मन हाई रहेगा। तो फिर समस्याएं आएगी और खुद ब खुद सॉल्व करते रहोगे, और एक दिन जब सारे के सारे समस्याएं जो भी होगी सभी के सभी सॉल्व हो जाएंगे, फिर जो चाहोगे वो होगा। और इसके लिए पेशेंस बनाकर रखना पड़ेगा।
बिना पेशेंस के कुछ नहीं होगा। और कोई भी काम करना हो कंटिन्यूटी में ले आए उसे। <clears throat> जो चीज तुम्हें दर्द दे रहा है, जो चीज समझ में नहीं आ रही, उस चीज के लिए एक फिक्स टाइम रखें और फिक्स टाइम पे रोज पढ़ें। भले समझ में नहीं आया लेकिन पलटें उसको उसी टाइम, फिर देखें एक दिन ऐसा आएगा कि तुम्हारे लिए आसान हो जाएगा। यही फंडा है। कोई भी काम करने का, जो चीज तुम्हें डराता है, जो चीज से तुम घबराते हो, उसको रोज करना शुरू कर दो। जो भी काम हो, जिंदगी के कोई भी काम, फिटनेस चाहिए, योगा करो, प्राणायाम करो, शरीर फिट होने लगेगा। पढ़ने के लिए क्या चाहिए? हेल्दी माइंड का होना जरूरी है। और हेल्दी माइंड कहाँ से आएगा? हेल्दी बॉडी में आएगा। इसलिए खूब खाएं, कसरत भी करें, ताकि माइंड और बॉडी दोनों का क्या हो, तालमेल बना रहे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, इसे सॉल्व करें। यहां भी देखें, जैसा इनकमिंग ब्रांच वैसा ही आउटगोइंग ब्रांच। हम्म, है कि नहीं है? क्या वो आउटगोइंग ब्रांच है? नहीं है ना, तो फिर करें, सॉल्व करें। देखें जरा गौर से, ये रेसिस्टेंस, ये रेसिस्टेंस, जो करंट यहां से जाएगा वही करंट यहां आएगा। आई इधर से जाएगा, आई यहां से भी आएगा। ध्यान से होगा ना। अब जरा देखें, जो वोल्टेज कंजम्पशन यहां होगा, ठीक है, यहां आकर के वही होगा? नहीं होगा, क्योंकि कंडीशन सेम है। इस तरह से जा रहा है। मैंने एक सबसे पहला क्वेश्चन दिखाया था जब मैं सर्किट सॉल्व करना शुरू किया था, उसी टाइम जब ओम्स लॉ बताया था उस टाइम ही बताया था कि यहाँ पर वोल्टेज क्या होगा और यहाँ पर वोल्टेज क्या होगा। इस तरह से ढेर सारा पॉइंट ए बी सी डी बताया था। उस ढेर सारे पॉइंट का अलग-अलग पोटेंशियल क्या होगा ये बताया था कि नहीं बताया था?
बताया था ना? तो उसी फंडा का यहाँ यूज़ होगा। तो इस पॉइंट पर जो पोटेंशियल होगा, क्योंकि करंट तो सेम उसी तरह से आएगा, जो यहाँ से चलेगा करंट वही यहाँ आएगा, जो यहाँ होगा वही यहाँ होगा। अरे नहीं होगा। ये देखो करंट दो पार्ट में बटेगा ना, इधर आकर के, इधर मान लो I one, इधर मान लो आई टू, होगा ना? फिर यहाँ आकर के दो पार्ट में बटेगा ना। तो यहाँ पर जो वोल्टेज होंगे, यहाँ पर जो वोल्टेज होंगे, क्या दोनों सेम होंगे? एक काम करते हैं, इसको थोड़ा आसान करते हैं। ये जो यहाँ कर किया हूँ मैं, थोड़ा सा चेंज करो तो फिर मैं अगले बार ये दे दूँगा। इसको यहाँ कनेक्ट कर लो, ऐसे कर लेते हैं, क्योंकि अभी जो एग्जाम्पल चल रहा है उसके अकॉर्डिंग ही लेके चलते हैं, आगे मैं वो करूँगा, ठीक है। अब बताएँ, जो अभी इनकमिंग आउटगोइंग सिमेट्रिसिटी पर ही था, व्हीटस्टोन बैलेंस ब्रिज हम करेंगे, क्योंकि वहाँ वहाँ देखना होगा यहाँ और यहाँ का वोल्टेज, ठीक है। तो फिर ये थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स बनेगा, इसलिए मैं यही कर लेता। चलें, हम्म, बतावें अब कैसे होगा। ये क्वेश्चन है तुम्हारा। अब, अब तो क्या होगा, इधर से जो करंट चलेगा वही करंट इधर आएगा ना। अब यहाँ से देखो इनकमिंग ब्रांच यही हुआ और आउटगोइंग ब्रांच इसके लिए ये हुआ, हुआ ना। ध्यान से, इनकमिंग ब्रांच ये, आउटगोइंग, क्या इनकमिंग ब्रांच जैसे हैं वैसे ही आउटगोइंग ब्रांच है? यहाँ जैसा है आर आर वही ना है यहाँ भी। तो यहाँ आके दो पार्ट में करंट बटा, वो करंट क्या है, I one इधर से और आई टू इधर से, तो यहाँ भी क्या पहुंचेगा I one, और इधर भी क्या पहुंचेगा आई टू, क्योंकि जैसा इनकमिंग ब्रांच है वैसा ही आउटगोइंग ब्रांच है, ठीक है। तो अब देखें तो जो करंट ये यहाँ चला है वही यहाँ पहुँच गया है, जो यहाँ चला है वही यहाँ पहुँच गया है, तो इधर क्या गया, कुछ भी नहीं गया। यहाँ से जो चला वही यहाँ पहुँच गया, तो इधर क्या आया, कुछ भी नहीं आया। तो क्या होगा, बीच में ये लगे हुए तो रहेंगे लेकिन परफॉर्म नहीं करेंगे।
ठीक है, तो क्या हो जाएगा, बीच में ये लगा हुआ रहेगा लेकिन परफॉर्म नहीं करेगा, तो इसको हम क्या करते हैं, हटा लेते हैं। अब तुम्हारा सर्किट ऐसा हो गया। अब ये क्या हो जाएगा, आर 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 फोर है, फोर आर, नीचे भी क्या हो जाएगा, फोर आर. तो क्या हो जाएगा, ये पूरा इक्विवेलेंट कैसे बनेगा, ये फोर आर और फोर आर क्या देगा, टू आर देगा ना, और नीचे उसी ढंग से battery लगा हुआ रहेगा और battery से होकर के करंट पूछा जा रहा है तो आई हो जाएगा, होगा ना। अब हमेशा की तरह ये ए और ये बी, तो क्या हो जाएगा, V A B, potential between point A and B, यही ना, V A minus V B. तो ए से बी तक जाने के कितने रास्ते, दो रास्ते होंगे ना, एक रास्ता इधर से, एक रास्ता इधर से। तो क्या हो जाएगा, इधर से जो रास्ता जाएगा वहां क्या हो जाएगा, पोटेंशियल डिफरेंस यानी कि वोल्टेज क्या हो जाएगा, two R into I, two R into I. और एक रास्ता इधर से जाएंगे ए से बी, तो ये कितना है, ई वोल्ट। तो I equal to कितना, E by two R ampere. Note करें इसे।